अब उसके अंदर सबसे पहली चीज जो हम डिसकास करेंगे वो severity level है ठीक है यह जो problem है client का वो कितना severe है अब इसको अपने understand कैसे करना है इसको अपने understand ऐसे करोगे कि हम mild उसकत कहेंगे जब बचे की जो functioning level है वो mildly affected होगी यानि वो कहेगा कि मैं जाता हूँ अभी कबार चला जाता हूँ और मेरा जो काम है वो चल रहा है वो बहुत जादा effect नहीं हो रहा लेकिन मुझे लगता है कि कहीं कहीं effect भी हो रहा है वो कहेगा कि मैं most of the time ये चीज़ें नहीं कर सकता मैं often ये सारा कुछ नहीं कर सकता तो जब वो ऐसी बात आपको कहेगा कि जिससे आपको ये लगे कि उसकी तो life dysfunctional हो रही है तो उसको हम कहेंगे कि ये severe level का problem है बट अगर वो ये कह रहा है कि half of the week I went half of the week I don't if the task is like given like 10 times I am able to perform six times sometimes four times so that's mean कि जो उसकी जो nature of problem है that is at the moderate level then we will talk about the specify if अब इदर कुछ जो है वो आप देखोगे कि they are saying कि आपने ये specify करना है कि आया persistent depressive disorder जो है वो pure dysthemic syndrome है जिसना मैंने भी पहले बताया था कि persistent depressive disorder को previously dysthymia कहा जाता था इसका मतलब ये है कि जो problem है जो symptoms है वो last one year से बच्चे के अंदर आ रही है ठीक है और उसके अंदर कोई episode जो है वो depression का नहीं आया थीक है उसके बाद जो next है that is the persistent major depressive disorder यानि इसका मतलब ये है कि जो बच्चे का problem है वो major depressive disorder की जो symptoms है वो last one year से जो है उसके अंदर prevail कर रही है यहां पर आपने एक चीज़ का दिहान रखना है कि यहां पर two year का जो period है यह refer कर रहा है adult को बच्चों के लिए यह refer करेगा one year ठीक है उसके बाद with intermediate major depressive disorder with current episode अब इसका क्या मतलब है कि बच्चे को चल रहा था डिस्ताइमिया ठीक है और उसके दर्मियान में उसको major depressive disorder का episode आया जो के current episode है जिस complaints के साथ वो आपके पास आया है for example एक बच्चा है उसके parents report कर रहे हैं कि पिछले पंदरा दिन से यह कुछ खापी नहीं रहा है इसकी crying spells खतम नहीं हो रही है इसकी self esteem बहुत जादा low हो रही है यह बहुत कम सो रहा है इसका mood हर वका sad रहता है और यह पिछले पंदरा दिन से हो रहा है ठीक है और पिर आप जब पूछते हो कि पिछले एक साल से या डेट साल से या छे महीने से उसका mood कैसा था और जब वो आपको explain करते हैं कि यह mostly अदास रहता था इसकी self esteem बहुती, hopeful इतना जादा नहीं था तो वहां से you will get the idea कि उसको जो है वो persistent depressive disorder का problem है इसी तरहा हम एक और जो specifier है वो यह है कि major depressive disorder without current episode ठीक है इसका मतलब यह है कि एक साल जो पिछला था उसके अंदर बच्चे को persistent depressive disorder भी था और उसके साथ कहीं पे episode उसकी major depression की भी थी अब इसको आप इस नहीं समझ सकते हो कि parents आपके पास आई है and they are reporting you कि from last one year जो बच्चा है उसका mood low है वो sadness feel करता है किसी चीज़ में player feel नहीं करता mostly घर रहता है लोगों से मिलता जुलता नहीं है ज्यादा नाउमीदी की बातें करता if the client is reporting like that और आप फिर उसे यह पूछते हो कि अच्छा कभी ऐसा हुआ कि किसी 10-15 दिन में इसका mood बहुत ज्यादा जो है वो sad रहना शुरू ह या lack of layer बहुत ज्यादा हुआ and if the parent said कि हाँ ऐसा हुआ था और उस वोकत हम इसे hospital लेकर आई या hospital medication इसकी start हुई तो वो आपको एक history उसकी मिलेगी लेकिन उस history का मतलब यह है कि यह कभी पहले रहा था लेकिन इस वोकत current episode जो है वो उसकी dysthymia की है तो you need to be specify this thing too then we will talk about the onset onset का क्या मतलब है कि early onset क्या हो का कब कहेंगे हम जो 21 year से पहले बचे को persistent depressive disorder को diagnose किया जाए और 21 year के बाद अगर हो तो उसको हम क्या कहेंगे late onset तो आपने यह भी specify करना है ठीक है तो आपके case में जो यानि के जो बच्छों का case है उसके अंदर हम early onset जो है वो भी specify करेंगे और यह specify करना इसलिए important होता है कि अगर यह problem prevail करें after 21 year तो जो भी उसकी medical history है उसमें यह आ जाए कि बच्छे को यह problem जो है इसका onset early life में हुआ हो है that help in the management and to understand the causes of the depression